जाबुआ की एक छात्रा का वीडियो वारल हो गया है ये पीजी कॉलेज की एक स्टूडेंट है और गुसे में कलेक्टर के लिए चुला रही है वो कह रही है कि हमें कलेक्टर बना दीजिये हम सब की मांगे पूरी कर देंगे क्या है पुरा मामला आईए हम आपको बताते हैं पीजी कॉलेज में पढ़ने वाली कॉलेज की छात्रा का एक वीडियो तेजी से वारल हो रहा है ये छात्रा अपने सहपाठियों के साथ कलेक्टर सोमेश मिश्रा को ग्यापन देने आई थी धूप में घंटो इंतजार की बाद भी जब कलेक्टर साहब उनसे मिलने नहीं तो गुसे से भरी ये छात्रा चिलाने लगी आपके पास वक्त नहीं है तो हमें कलेक्टर बना दो हम सब की मांगे पूरी कर देंगे हम आपसे भीक मांगने नहीं आए है छात्रा का ये वीडियो वारल हो गया है जब गरीब आदिवासी की बात नहीं सुनी जाती तो उसकी पीड़ा किस तरह निकल कराती है ये इस वीडियो में साफ दिख रहा है चात्रा धूप में तप रहे है लेकिन कलेक्टर सहाब उनसे मिलने नहीं आए फिर क्या था लड़की ने कलेक्टर सहाब को खरी खोटी सुना दी अपनी अलग-अलग समस्याओं को लेकर पीची कॉल के सामने रखना चाहते थे लेकिन जाबूआ कलेक्टर सोमेश मिश्रा इनसे मिलने नहीं आए चात्र चात्रा आए कलेक्टरेट के कैमपिस में ही धरने पर बैठ जब काफी देर तक कोई भी ग्यापन लेने नहीं पहुचा तो इस चात्रा ने प्रशासन को खरी-खरी सुन आदिवासी परिवार की चात्रा का नाम निर्मला चौहान है जो अली राजपूर जिले के खंडाला खुशाल गाव के रहने वाली है फिलहाल जाबूआ पीजी कॉलेज में फस्ट इयर में पढ़ती है वो रोज बस से आना जाना करती है काफी धूप में खड़े रहने के जब छात्रा की और किसी ने ध्यान नहीं दिया तो गुस्से से भरी निर्मला चिलाने लगी हम अपनी समस्या बताने दूर दूर से आए है हम गरीब आदिवासी बसका किराया खर्च करके आए है सर आपके पास मिलने का समय नहीं है तो हमें कलेक्टर बना दीजे हम सब की म अब आपको दिखाते हैं वाइरल वीडियो में क्या था देखिए वाजी लोग पैसे किते किराया देखिया आते